अब अगर आपको कोई जॉब क्यूरी आती है फ्रीलांसिंग वेबसाइट से या कोई और क्लाइंट एज ए कंसल्टेंट आपको अप्रोच करता है और आपको कहता है कि भाई मुझे ना डिजिटल एडवर्टाइजमेंट के लिए बंदा चाहिए, तो क्या आप वो काम कर सकते हैं? तो आपका अगला सवाल जो आपने उसे पूछना है कि किस तरह की डिजिटल एडवर्टाइजमेंट आपने बनवानी है, यानी कि टाइप ऑफ द एडवर्टाइजमेंट क्या होगी, इश्तेहार की कौन सी टाइप होगी। दोस्तों, इस सेशन के अंदर मैं आपको चार डिफरेंट टाइप्स के बारे में बताऊंगा जो सबसे ज़्यादा कॉमन है डिजिटल Environment पे। तो आइए थोड़ी सी नज़र डालते हैं कि वो कौन-कौन सी एड्स हैं जो डिजिटल Environment में एग्जिस्ट करती हैं। पहली जो मोस्ट कॉमन ऐड है वो है सर्च ऐड। ये सर्च ऐड बेसिकली वो एड्स होती हैं कि जब आप गूगल पे आ, जो ऊपर सर्च बार आ रही होती है उसमें कुछ टाइप करते हैं ना, कोई वर्ड टाइप करते हैं, तो आप नोट करें कि टॉप के ऊपर आपको आ, कुछ वेबसाइट्स के लिंक दिए हुए होते हैं जो ऊपर नज़र आ रहे होते हैं, उसके आगे छोटा सा ऐड लिखा होता है। ये एड्स वो एड्स होती हैं जो गूगल एडवर्ड्स को यूज़ करके आप कीवर्ड के थ्रू अपीयर करवा रहे होते हैं यूज़र के सामने। यानी कि आपने गूगल एडवर्ड को कहा कि हम आपको इतने पैसे देंगे और जब भी कोई होटल टाइप करे या होटल इन लाहौर टाइप करे तो हमारे होटल की वेबसाइट सबसे ऊपर आ रही हो। ये टेक्स्ट फॉर्म में होती है और इसको हम सर्च एड्स कहते हैं। सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन का आपने अक्सर नाम सुना होगा और वो बड़ा क्लियरली सर्च एड्स के साथ एसोसिएट होता है। सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन का मकसद यही है कि जब भी कोई आपकी वेबसाइट के बारे में या आपकी वेबसाइट से रिलेटेड किसी कीवर्ड के बारे में लिखे तो आपकी एडवर्टाइजमेंट सबसे ऊपर आए। ऑर्गेनिकली नेचुरली हो रहा होता है, लेकिन जब सर्च एड्स के आप पैसे देते हैं गूगल एडवर्ड्स को तो यही काम गूगल आपके लिए कर रहा होता है और आपकी एडवर्टाइजमेंट यूज़र के सामने दिखा रहा होता है in the form of search ad. इससे आगे चल के अगर हम देखें तो अगली टाइप ऑफ एडवर्टाइजमेंट है डिस्प्ले एड्स। डिस्प्ले एड्स को आसान लफ्ज़ों में एक्सप्लेन अगर मैं करूं तो जब भी किसी आप वेबसाइट को विजिट करते हैं तो आपके राइट या लेफ्ट या टॉप या बॉटम पे एक पिक्चर नज़र आ रही होती है आपको, जो in the form of ad होती है। ये वो एड्स होती हैं कि जो कंपनीज गूगल को कहती हैं कि अपनी अफिलिएटेड वेबसाइट्स के ऊपर अपीयर करवाएं। अफिलिएटेड वेबसाइट्स कौन सी होती हैं? ये वो तमाम वेबसाइट्स हैं कि जो गूगल सर्च इंजन पर एग्जिस्ट करती हैं। तो गूगल उन वेबसाइट्स पे जाता है, उनसे परमिशन लेता है, परमिशन लेके आपकी दी हुई पिक्चर को यानी कि डिस्प्ले ऐड को अपीयर करता है उनकी वेबसाइट के ऊपर। इनको हम कहते हैं डिस्प्ले एड्स। तीसरी टाइप ऑफ एड्स हैं social ads. Social ads appear होती हैं सोशल नेटवर्किंग प्लेटफॉर्म पे, फेसबुक के ऊपर, ट्विटर के ऊपर, लिंक्डइन के ऊपर। और ये एड्स की सबसे बड़ी ड्रॉबैक ये है कि सवाए Social Media प्लेटफॉर्म्स के ये एड्स किसी और जगह अपीयर नहीं होती। लेकिन चूंकि Social Media भी बहुत बढ़ चुका है और उसकी रीच बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है, तो इस वजह से इन एड्स की इंपॉर्टेंस भी बहुत बढ़ती जा रही है। ट्रेडिशनली हमारे पास टेक्सचुअल एड्स होती थी सर्च एड्स के तौर पे, या डिस्प्ले एड्स हुआ करती थी।
जो स्टैटिक पिक्चर जो वेबसाइट्स के ऊपर लगा करती थी। सोशल एड से आगे चल के देखें तो लास्ट टाइप जो बड़ी कॉमन है वो है Video Ads की। Video Ads अगर मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं तो Video Ads ज़्यादातर कहाँ चलती हैं? ये एक्सटर्नल वेबसाइट्स पे भी चल रही होती हैं, लेकिन इनका सबसे ज़्यादा जो रेशो है एड्स को चलाने का वो है यूट्यूब के ऊपर, क्योंकि यूज़र सबसे ज़्यादा यूट्यूब पे है, इसी वजह से एड्स भी ज़्यादा यूट्यूब पर ही पोस्ट हो रही होती हैं। ये जो तमाम एडवर्टाइजमेंट है सवाए सोशल एड्स के, वो हो रही होती हैं गूगल के प्लेटफॉर्म को यूज़ करके, जो आगे चल के सॉफ्टवेयर के तौर पे हम सीखेंगे भी। तो दोस्तों, इस सेशन के अंदर मैंने आपको चार डिफरेंट किस्म की इश्तहारात और एडवर्टाइजमेंट के बारे में बताया। तो आगे चल के ख्वाह वो कंसल्टेंसी की जॉब हो या आपके मोहल्ले के अंदर छोटा सा बिजनेस है और वो आपसे Digital Marketing की जॉब करवाना चाह रहा हो या फ्रीलांसिंग की कोई जॉब हो, तो आपने हमेशा पूछना है कि कौन सी एडवर्टाइजमेंट है जो आप मुझसे करवाना चाह रहे हैं, क्योंकि वीडियो एडवर्टाइजमेंट पे जितना टाइम आपका लगेगा ज़रूरी नहीं कि डिस्प्ले एडवर्टाइजमेंट पे उतना आपका टाइम लगे। तो इस सारे नॉलेज को जहन में रखिए और अगले सेशंस के अंदर इन नॉलेज को अप्लाई कीजिए और मज़ीद सीखिए।